Hush.
Okay, तो आज अपनी दर्शन की सेकंड क्लास है। पहले क्लास में अपन ने सांख्य का कर लिया था कि प्रकृति व पुरुष स्वतंत्र रूप से सृष्टि उत्पत्ति नहीं कर सकते। आज हम बात करेंगे प्रमाण, कि प्रमाण कितने मानता है। प्रमाण के बारे में मैंने बता दिया था कि प्रत्यक्ष क्या है, आप्तोपदेश क्या है, अनुमान क्या है और इनका किस तरीके से यूज होता है। बस और वन मिनट, क्योंकि अभी पाँच पाँच है तो पाँच छः पे स्टार्ट करेंगे। प्रमाण से स्टार्ट करते हैं। बच्चे जो स्टूडेंट लेट आते हैं वो पहले आ जाया करो, क्योंकि कोई डाउट होता है आपको पूछ लिया करो। ओके, प्रमाण तीन, कौन? सांख्य दर्शन। एक तो द्वैतवाद को मानता है, देखो इसमें लिखा नहीं है द्वैतवाद, ऊपर वो लिख दिया था अपन ने, तीन भागों में बांटते थे ना, एकत्ववाद, द्वैतवाद और त्रैतवाद। तो सांख्य का नंबर किसमें था? द्वैतवाद में था सांख्य का नंबर। तो आप जब भी कोई किस आए, मतलब कि भाई सांख्य दर्शन को विस्तार से समझाओ, तो आप लिख सकते हो कि भाई सांख्य दर्शन द्वैतवाद को मानता है, क्योंकि अपन पहले कर चुके हैं वो बात। तो शॉर्ट नोट्स का यही फायदा है हैंड रिटन नोट्स का, कि बार बार रिपीट नहीं होती वो चीजें, अपन ने एक जगह लिख दी तो उसको याद रखना जरूरी है। तो प्रमाण ये तीन मानता है, प्रत्यक्ष, अनुमान और आप्तोपदेश। <coughs> प्रत्यक्ष आप जानते हो, जो अपनी इंद्रियों द्वारा देखा हो, सुना हो, समझा हो, ठीक है, जो भी इंद्रियों द्वारा महसूस किया गया हो, पांचों इंद्रियों द्वारा, ठीक है। अनुमान, किसी भी चीज को देख के अनुमान लगाना, किसी भी औषधि के निर्धारण में, रोग के निर्धारण में, किसी भी तरह का अनुमान, ठीक है। और आप्तोपदेश, आप्तोपदेश मतलब यह होता है, कल मेरे पास एक डाउट था कि शब्द, शब्द को ही आप्तोपदेश बोलते हैं, ठीक है। जो तीन बच्चे अभी लेट आए हैं वो टाइम पे आ जाया करो, पाँच पाँच से पहले पहले, ताकि बीच में किसी को डिस्टर्ब ना हो। प्रकृति और पुरुष स्वतंत्र रूप से सृष्टि उत्पत्ति नहीं कर सकते, प्रत्यक्ष, अनुमान, आप्तोपदेश। आप्तोपदेश मतलब आप्त पुरुष। आप्त पुरुष कौन होता है? जो सत्व से युक्त हो, जिसमें किसी का रज और तम बिल्कुल नगण्य हो, मतलब सत्व युक्त, जो हमेशा सत्य बोलता हो, जिसकी बातें हमेशा सत्य हो, जैसे कि आचार्य सुश्रुत, आचार्य चरक, आचार्य वाग्भट, या जो आपकी नजर में सत्वान व्यक्ति है। मतलब कभी-कभी दोस्त ऐसे होते हैं ना, सात्विक व्यक्ति, भाई इसको किसी से मतलब ही नहीं है, बस अपनी मस्ती मस्त रहता है और हमेशा सत्य बोलता है, ठीक है। तो सत्व से युक्त जो व्यक्ति होता है ना, उसकी बात पे यकीन करना। अब देखो, इस सांख्य दर्शन ने तीन तरह के दुख बताए कि भाई दुख तीन तरह के होते हैं संसार में। तो सबसे पहली बात तो मैंने बताया था कि दर्शनों का उद्देश्य आपको उस समय बताया था।
कि दर्शनों का उद्देश्य क्या था? भाई दुख को दूर करना, संसार के जितने भी दुख हैं उनको दूर करना। तो इन्होंने बताया कि भाई तीन तरह के दुख होते हैं। सांख्य दर्शन में बताया कि तीन तरह के दुख, दुख होते हैं। पहला है आध्यात्मिक, दूसरा है अधिभौतिक और तीसरा है अधिदैविक। ठीक है, अब ये क्या होते हैं इसको समझ लेते हैं। आपको जब एग्जाम में क्वेश्चन आएगा भाई सांख्य दर्शन को समझाइए, तो आपको ये तो लिखना ही है, साथ में जो मैं आप समझाऊंगा वो भी लिखना है। तो आध्यात्मिक दो तरह के होते हैं, शारीरिक और मानसिक। शारीरिक मतलब वात पित्त कफ, दोषों की इनबैलेंस मतलब अव्यवस्था, या तो बढ़ गए या कम हो गए, इसकी वजह से जो अपनी बॉडी पे इफेक्ट होता है, जो भी रोग उत्पन्न होता है वो होता है शारीरिक। और मानसिक का आप समझ सकते हो, मानसिक कि जितने भी मानसिक रोग है, मान मतलब एक तरीके से मेंटल डिसऑर्डर, वो सारे मानसिक रोग। अधिभौतिक में आते हैं पशु पक्षियों द्वारा जनित। पशु पक्षियों द्वारा किस तरीके से रोग उत्पन्न होंगे, कोई मुझे एग्जाम्पल तो कोई बता नहीं सकता, चलो मैं ही बता देता हूँ, कोई बोलने की खैर। पशु पक्षियों द्वारा जनित, कभी कभी अपन जैसे कि आप रिसेंटली देख रहे होंगे मेरे व्हाट्सएप जुड़े हुए स्टेटस पे, तो मैं एक कैट की, बिल्ली की एक फोटो डालता रहता हूँ, मतलब पशु पक्षियों बाय रेट्स, ठीक है, ये करेक्ट बात है ना, बाय रेट्स जो भी पशु पक्षियों द्वारा जिसमें मतलब इन्वॉल्व हो किसी भी वजह से, डायरेक्ट या इनडायरेक्ट, ऐसे नहीं डायरेक्ट भी, ऐसे जरूरी नहीं है कि डायरेक्ट ही हो, इनडायरेक्ट भी हो सकते हैं, किसी भी तरीके से पशु पक्षियों द्वारा जो रोग उत्पन्न होते हैं वो होते हैं अधिभौतिक। और अधिदैविक, अधिदैविक होता है भूत प्रेत, हाँ बर्ड फ्लू, बहुत सारे एग्जाम्पल है। जैसे कि अभी कोई भी वायरस आ गया पशु पक्षियों के माध्यम से अपने इंसानों में संचरण हो गया, पशुओं का रोग भाई मनुष्यों में आ गया, बहुत सारी चीजें, काफी अच्छे एग्जाम्पल आ रहे हैं, रेबीज बाइट, डॉग बाइट, ठीक है। अब देखो अधिदैविक, भूत प्रेत देवताओं जनित, मैंने आपको इसको अच्छे से समझाया कि जो व्यक्ति मानता है इन चीजों को उसके लिए ये सत्य लगेंगे, और जो नहीं मानता है उसके लिए वो बोलते हैं ना कि भाई नास्तिक दर्शन में आते हैं, लेकिन एक्चुअली में ये सारी चीजें फैक्टर करती हैं, भूत प्रेत या देवताओं जनित। अब इसको आप ऐसे भी ले सकते हो, जैसे कि भूत विद्या मैंने बताई थी ना, आयुर्वेद के आठ अंग, उसमें एक भूत विद्या थी, तो उन्होंने आचार्यों ने वर्णन करने वालों ने लिखा है कि भूत विद्या एक तरीके से बैक्टीरिया वायरस जो आंखों से दिखाई नहीं देता उसकी वजह से जो रोग उत्पन्न होते हैं ना वो होते हैं भूत विद्या के अंतर्गत। तो यहाँ पे यही लिख रहा है कि भूत प्रेत, मतलब सिंपल सी बात है, तो भूत प्रेत मान लो क्या बैक्टीरिया वायरस मान लो। जो व्यक्ति भूत प्रेत में विश्वास नहीं करता वो बैक्टीरिया वायरस में समझ सकता है, और जो व्यक्ति दोनों को मानता है वो दोनों को इंक्लूड कर सकता है। तो सिंपल सी बात है, इसका एक लॉजिक है। अधिदैविक का मतलब है जो आंखों से दिखाई नहीं दे उसकी वजह से कोई भी रोग उत्पन्न होता है, कोई भी दुख उत्पन्न होता है, वो अधिदैविक है। सिंपल सी बात है, जो आंखों से दिखाई दे, ना तो भूत दिखाई देगा, ना प्रेत दिखाई देगा, ना देवताओं के द्वारा कोई पाप कर्म किए हैं, मतलब देवताओं द्वारा कोई कुछ शराब फराब दिए हैं वो भी नहीं दिखाई देते, क्योंकि देवता थोड़ी दिखाई देते हैं आप उनको, या फिर ना तो बैक्टीरिया दिखाई देते हैं ना वायरस दिखाई देते। सिंपल सी बात यह है कि जो आंखों से दिखाई नहीं देता वो अधिदैविक है। क्लियर? अब बात करते हैं योग।
यहां तक तीन योग, तीन दर्शन हो गए, तीनों दर्शन तक किसी को डाउट मैं अब पूछ रहा हूं यहां से, क्योंकि क्लास स्टार्ट हुई तो अपन समझा सकता हूं मैं आपको आराम से। किसी का कोई डाउट हो तीन दर्शनों तक तो आप समझा पूछ सकते हो। आप भाई योग दर्शन, पेन कॉपी हाथ में ले लीजिए, ठीक है, और लिखने को तैयार हो जाइए। प्रणेता थे इसके पतंजलि, पतंजलि, ठीक है, इन्होंने को किसने लिखा? अब देखो जो बाबा रामदेव है, इन्होंने योग को नहीं बनाया, सब बाबा रामदेव को याद करते हैं, ये तो इन्होंने बस उस पतंजलि का नाम लिया है, ठीक है, जिन्होंने योग सूत्र, योग सूत्र लिखा था, ठीक है, उस पतंजलि का नाम पे अपना ये व्यापार चलाया, ठीक है। इन्हीं की वजह से आज बाबा रामदेव को जिसका आयुर्वेद को जाना है लोगों ने, इंडिया में लोग लोगों मतलब घर तक पहुंचा है, क्योंकि टीवी के माध्यम से इन्होंने बताया, तो इनका भी एक योगदान है इसकी भाई, इसको प्रचार करने में, प्रचार करने में, उत्पन्न करने में नहीं है, पहले से ही था, लेकिन इन्होंने इसको समझा। अपन क्या कर रहे हैं, अपन भी समझ रहे हैं, समझ के क्या लोगों को जागरूक करेंगे, सिंपल सी बात यही है। तो प्रेरणा थे पतंजलि। उपाबद्ध मतलब इसका मुख्य क्या था भाई, क्यों बनाया गया इसको? प्रोसेस जिसमें अध्यात्म और अभिभूत में डिफरेंस का पता चले। भाई प्रकृति और पुरुष में डिफरेंस क्या है? प्रकृति भी मतलब अपन बोलते हैं ना भाई शरीर भी पंच महाभूतों से बना है, प्रकृति में भी पंच महाभूत है, तो डिफरेंस क्या है दोनों में, ये ये जानना चाहता है। योग सूत्र मतलब योग दर्शन आपको ये बताएगा इनमें डिफरेंस क्या है। अपन देखो सामान्य सी बात बोलते हैं कि भाई संसार की सबू वस्त, सभी वस्तुएं पंच महाभूतों से बनी है, ये बात मानते हैं भाई। अपनी आंख, नाक, कान जितनी भी बॉडी है वो पंच महाभूतों से बनी है। जो अपने सामने देख रहे हैं, जो भी लोहा, लकड़ी, जीव जंतु, जितने भी पेड़ पौधे, सब पंच महाभूतों से बने। अपन एक ही बात बोलते हैं, तो ये सब समान हो गया ना। लेकिन ये बोलता है कि भाई डिफरेंस क्या है दोनों में, इसका पता इस दर्शन के माध्यम से चलता है। तो योग सूत्र में लिखा है कि योग स्थित वृत्ति निरोधम। तो ये इसका मतलब मैं बताता हूं आपको, ध्यान से सुनना कि चित्त की वृत्तियां, चित्त किसको बोलते हैं? मन। चित्त यानी मन। जो मन की वृत्तियां वृत्तियां हैं उनका जब अवरोध हो जाता है, मतलब जो रुक जाती हैं, अब देखो वृत्तियां क्या होती हैं, वो अच्छी भी होती हैं, वो बुरी भी होती हैं। अब कैसे होते हैं मैं बताता हूं आपको। जो वृत्तियां, आप लिखो ध्यान से, हेडिंग डालो वृत्तियां, हेडिंग डालो वृत्तियां, मतलब उसमें लिखो आगे, जो वृत्तियां धर्म, अधर्म तथा वासना समूह की उत्पत्ति करने वाली हैं और अविद्या आदि क्लेश मूलक हैं, उन्हें क्लिष्ट कहा गया है, ठीक है। उन्हें क्लिष्ट मतलब बुरी, बेकार, ठीक है। जो वृत्तियां सुख के विवेक को विषम करती हैं और गुण अधिकार की विरोधी हैं, वे अक्लिष्ट कहलाती हैं। तो वृत्तियां मतलब अच्छी भी होती हैं, बुरी भी होती हैं, सिंपल सी बात है। इनका अवरोध करना है, जितनी भी बुरी वृत्तियां हैं मोस्टली तो बेकार ही होती हैं, मोस्टली 99% सब बेकार होती हैं, इनका क्या करना है, अवरोध। तो इसमें लिखा है देखो, योग स्थित वृत्ति निरोधम। तो जो चित्त की योग के माध्यम से मन की जो वृत्ति है उनका अवरोध किया जाता है। जब ये अवरोध हो जाता है तो आत्मा का परमात्मा से मिलन हो जाता है, मतलब व्यक्ति एक तरीके से सिद्ध पुरुष बन जाता है। सिंपल सी बात ये। तो योग के माध्यम से अपनी जो चित्त की वृत्तियां हैं उनको अपन रोकते हैं। अब देखो नीचे, चित्त की पांच वृत्तियां हैं, मतलब पांच विकृति हैं। मतलब पांच विकृति कौन सी? मन की पांच विकृतियां। इन पांच विकृति, अब वृत्तियों को भूल जाओ, वृत्तियां बराबर विकृति। तो मन की पांच विकृतियां कौन कौन सी हैं? प्रमाण, विपर्य, निद्रा, विकल्प, स्मृति। नोस्ट में लिखा हुआ है। अब आप समझो कि प्रमाण क्या है, विपर्य क्या है, निद्रा क्या है, विकल्प क्या है और स्मृति क्या है। किस तरीके से ये विकृति हैं, क्यों मन को नुकसान पहुंचाती है, किस तरीके से अपने नुकसान पहुंचाती है, क्यों अपनी बॉडी को नुकसान पहुंचाती है, क्यों इनका निरोध करना आवश्यक है। ये मतलब एक थर्ड ईयर का टॉपिक है, स्वस्थ वर्ता आप स्टडी करोगे तब, लेकिन मैं बता देता हूं आपको। प्रमाण यानी होता है, प्रमाण तो आप जानते हो, प्रत्यक्ष, अनुमान या आगम या आप्तोपदेश जो भी है, ये मतलब ज्ञान के साधन है, इनके माध्यम से अपन को ज्ञान प्राप्त होता है। मनुष्य किसी भी वस्तु को स्वीकार करने में पहले उसको प्रमाणित करता है कि भाई ये सत्य तो है ना, सुनता है, जांचता है, परखता है, एक तरीके से परीक्षा प्रमाण हो गई। तो ये किस तरीके से, तो सिंपल सी बात ये है कि प्रमाण का अभाव, बिना प्रमाण जाने फाने किसी चीज को ग्रहण करना, ये मन की विकृति है। जल्दीबाजी करता है ना मन, ठीक है। अब आता है विपर्य। विपर्य को कैसे समझेंगे कि इसका अर्थ है मिथ्या ज्ञान। मिथ्या मतलब झूठा ज्ञान जो वास्तविकता से भिन्न है। जैसे अब मैं बोलूं आपको कि इस समय रात हो रही है, आप मानोगे इस बात को, लेकिन बहुत से ऐसे होते हैं कि भाई इस व्यक्ति ने बोला तो सत्य होगा, ये तो मैंने कोई ऐसा एग्जाम्पल दिया जो आप नहीं मानोगे। लेकिन कभी-कभी ऐसे मैं ऐसे बोलता हूँ कि जैसे मैंने आज बोला कि आपकी एग्जाम नहीं होंगी, तो आप यकीन कर जाओगे कि भाई नहीं हो रही रिजल्ट। मैं बोलूँ कि CCIM ने आपकी एग्जाम कैंसिल कर दी, पढ़ने की कोई जरूरत नहीं, आप सेकंड ईयर में हो, तो बहुत से बच्चे मान जाएंगे कि हाँ हो सकता है, बहुत से बच्चे नहीं मानेंगे। तो सिंपल सी बात है, इसका अर्थ है मिथ्या ज्ञान। विपर्य मतलब मिथ्या ज्ञान, झूठा ज्ञान जो वास्तविकता से भिन्न हो, उसे विपर्य कहते हैं। अब आता है विकल्प, तीसरा, केवल कल्पना पे आधारित। विकल्प यानी होता है केवल कल्पना पे आधारित, जो सत्य से भिन्न हो। अपन कल्पना करते हैं, जैसे कि अवतार फिल्म में कल्पना की है ना, एलियन, जैसे कि वो स्पेस में जाते हैं, फिर वो जाके एलियन में जाके वहां पे लड़ता है। अवतार मूवी देखी होगी सबने, तो मूवियों का भी फायदा लिया करो, कल्पना करती हैं। ये जितनी भी अपन बोलते हैं ना कि ये फिल्म कल्पना पे आधारित है, इसकी सत्य घटनाओं से कोई मेल विचारधारणा नहीं रखती, कल्पना। तो सिंपल सी बात है कि कल्पना पर आधारित, सत्य से बिल्कुल विपरीत, ऐसा कुछ हो ही नहीं सकता ऐसी कल्पना करना। मैं रात को मतलब जैसे कि आप सोचो कि भाई सुबह उठ के ऐसे लगे कि भाई पूरी पदार्थ विज्ञान एक दिन में खत्म हो गई, मैंने ये याद हो गई, कल्पना है, ऐसा होता थोड़ी है, प्रैक्टिकल पॉसिबल ही नहीं है।
तो जो उसे बोलते हैं विकल्प। अब होती है निद्रा, अभाव का प्रत्यक्ष अर्थात कुछ भी न होने का भाव। ये नींद वाली बात नहीं है निद्रा, ये है कुछ भी नहीं होने का अभाव। जैसे कि कल मैंने स्टेटस लगाया था, को बहुत से बच्चों ने देखा था कि दोस्त का अभाव, ठीक है, तो कुछ भी न होने का अभाव एक तरीके से चित्त की वृत्तियां ही हैं। सिंपल सी बात है, देखो मैं एग्जाम्पल वही देता हूं जो आप समझ सकते हो। अब आता है स्मृति, अनुभव जन्य ज्ञान ही स्मृति कहलाती है, ठीक है। अनुभव जन, अनुभव से प्राप्त, जैसे कि अपन गाड़ी चलाना सीख गए, टाइपिंग करना सीख गए, फोन चलाना सीख गए, पहले अपन साइकिल चलाना सीखते हैं, फिर मोटरसाइकिल चलाना सीखते हैं, तो अपन ये स्मृति हो गई, ये तो हो गई परफेक्ट। लेकिन ये मन की विकृति कब बनती है कि जब इसकी टूटी फूटी याद होना, कि मुझे याद तो था, मुझे पासवर्ड भूल गया। जैसे मैंने कोई पासवर्ड लगाया किसी चीज़ का, जैसे जीमेल का, इस समय हैकिंग चल रहा है, मैंने पासवर्ड लगा दिया लॉन्ग, उस समय तो याद था, लेकिन जब मुझे दो महीने बाद में उसको लॉग इन करना था तो मैं पासवर्ड भूल गया। कुछ वर्ड याद है, शुरुआत के एक दो याद है या बीच के दो याद, तो मतलब टूटी फूटी स्मृति, ये सारी चीज़ें मन की विकृतियां हैं। इनको आपको कंट्रोल करना है, इनको अवरोध करना है, ऐसा कुछ नहीं करना। अगर आपने ये सारी चीज़ें कर ली तो आप एक तरीके से योग सूत्र में एक तरीके से उपाधि एक कदम आगे बढ़ जाओगे। क्लियर? तो आप इनको लिख सकते हो, आपने लिखा है ना, मैंने समझाया जो सारी चीजें। अब आता है ये तत्व 26 मानता है, कौन कौन से? 25 तो वो कौन कौन से हैं? 25 अव्यक्त महान अहंकार, पंच मात्राएं, पंच महाभूत, एकादश इंद्रियां, ठीक है, इस तरीके से 25। ये प्रकृति और पुरुष दोनों अलग अलग मानता है और ईश्वर को भी मानता है। मतलब ये सृष्टि उत्पत्ति क्रम के जितने भी तत्व हैं वो सब, और प्लस एक ईश्वर को भी एक्स्ट्रा रूप में मानता है, तो ये 26 तत्व मानता है। अब लिखो अष्टांग योग। अष्टांग योग मतलब 8 अंगों का समूह, ये है अष्टांग योग। वो थे अष्टांग अंग, डिफरेंट है दोनों में, वो तो आयुर्वेद के 8 अंग थे, मतलब अष्टांग अंग, ये है अष्टांग योग मतलब 8 योगों का समूह। कौन कौन से हैं? यम, नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, ध्यान, धारणा, समाधि। क्वेश्चन आता है अष्टांग योग से आप क्या समझते हैं, विस्तार से समझाओ, ये हमारे आएगा, तुम्हारे नहीं आएगा, ये हमारे आएगा थर्ड ईयर में कि अष्टांग योग। तो मेरे अच्छे से पता है कि अष्टांग योग क्या होता है, समझो। यम, यम यानी क्या होता है? यम होते हैं 5 प्रकार के। नियम, नियम यानी ये भी 5 प्रकार के होते हैं। आसन, अब पहले समझ लो पांच पांच कौन से हैं। यम, यम यानी होता है अहिंसा, लिख लो पेन से आगे। यम बराबर होता है अहिंसा, सत्य, असत्य, ब्रह्मचर्य और अपरिग्रह, मतलब इन पांचों का समूह। अहिंसा पहला है, दोबारा से बोल रहा हूं मैं, यम बराबर यम होते हैं 5, लिखो आप, यम बराबर यम होते हैं 5। यम के 5 नियम हैं। पहला है अहिंसा, मतलब हिंसा नहीं करना, किसी की मार काट नहीं करना, किसी जीव की हत्या नहीं करना, किसी मतलब खून का कतरा तक नहीं बहाना। क्लियर? और यही एक मेन रीजन था जो अपनी सर्जरी गई है ना मॉडर्न में, इसी वजह से, क्योंकि जैसे जैसे अपन आगे बढ़े, अपन ने योग सूत्र को अपना लिया आयुर्वेद ने, ठीक है। और आयुर्वेद में बताया था कि हिंसा नहीं करना, और सर्जरी में खून जरूर निकलता है, इसलिए सर्जरी धीरे धीरे आयुर्वेद से विलुप्त हो गई बाद में, ठीक है। सर्जरी सुश्रुत के जमाने तक तो थी, अच्छी तरीके से थी, प्रचलन में थी, लेकिन जैसे जैसे अष्टांग का ये योग का समावेश हुआ तो अपन ने अहिंसा को ज्यादा मान्यता दी, और अहिंसा को मान्यता देने से अपन चरक प्रधान हो गए और सुश्रुत थोड़े नीचे चले गए। इस वजह से उन्होंने एलोपैथी वालों ने उसको उठा लिया। अब कोई चीज़ विलुप्त होने पर कगार पर होती है, कोई उसका दूसरा फायदा उठा लेता है। एक मेन रीजन यही था कि अपन अहिंसा पे ज़्यादा ध्यान देने लग गए, इस वजह से अपन सल में आगे नहीं बढ़ पाए, सल पे सर्जरी नहीं हो पाई, सर्जरी पे रिसर्च नहीं हो पाई। सिंपल सी बात ये थी, मैंने बता दी, वो पॉइंट था साथ में। यम होते हैं पांच प्रकार के। पहला था अहिंसा, मतलब किसी जीव की हत्या नहीं करना, खून का नहीं बहाना। दूसरा है सत्य, हमेशा सत्य का पालन करना, सत्य बोलना, ठीक है। तीसरा है अस्तेय, अस्तेय मतलब चोरी नहीं करना, क्लियर, कि कभी किसी की चोरी चुगली निंदा नहीं करना। चतुर्थ है ब्रह्मचर्य, मतलब ब्रह्मचर्य का संयमता से नियमता से पालन करना, ठीक है, अति व्यवहार नहीं करना, क्लियर। पांचवा है अपरिग्रह, आवश्यकता से अधिक वस्तुओं का संग्रहण नहीं करना। आपके पास जरूरत है भाई पांच जोड़ी कपड़े चाहिए मुझे सात दिन में, मतलब सात जोड़ी कपड़े चाहिए, उससे आप भर रहे हो चालीस पचास जोड़ी कपड़े, मतलब आवश्यकता से अधिक किसी भी चीज का आपको भंडारण नहीं करना, संग्रह नहीं करना, जितनी चीज की आवश्यकता है उतनी करना। ये थे यम, मतलब यम के मैंने पांचों बता दिए, अहिंसा, सत्य, असत्य, ब्रह्मचर्य और अपरिग्रह। अब लिखो नियम। नियम भी पांच होते हैं। पहला है शौच, सं-, दूसरा है संतोष, तीसरा है तप, चतुर्थ है स्वाध्याय और पांचवा है ईश्वर प्राणी ध्यान, ठीक है। सोच मतलब एक तरीके से स्वच्छ, साफ सुथरा रहना चाहिए व्यक्ति को, हमेशा स्वच्छ कपड़े पहनने चाहिए, सुबह उठ के नहाना धोना चाहिए, ठीक है, सारे काम टाइम पे करने चाहिए, एकदम आपका आसपास का परिवार, आपका आसपास का वातावरण को शुद्ध रखना चाहिए, बोल चाल से हर तरीके से शुद्ध वातावरण, स्वच्छ कपड़े अच्छे तरीके से, अपने मन से भी स्वच्छ। कपड़ों की बात नहीं हो रही यहाँ पे, ये अष्टांग योग ऐसे नहीं है कि जिसने अष्टांग योग को धारण कर लिया ना, समझो उसका जीवन सिद्ध हो गया। तो सोच मतलब एक तरीके से स्वच्छता, हर तरह की स्वच्छता, वातावरण की स्वच्छता, अपने आसपास की स्वच्छता, अपने मन की स्वच्छता, अपने विचारों की शुद्धता, अपने कपड़ों की स्वच्छता, खान पान में स्वच्छता, हर तरह की स्वच्छता, ठीक है। अब आता है संतोष, जितना भी है पर्याप्त है, संतोष रखो, अभिलाषा मत रखो ज्यादा की, मतलब बोलते ना एक तरीके से लालसा, वो मत रखो, संतोष रखो हर चीज में कि जो हो रहा है अच्छा हो रहा है, जो होगा भी अच्छा होगा, ठीक है, संतोष रखो, ठीक है, अपने कर्तव्य और अपने कर्म के अनुसार कर्म करते रहो। तीसरा है तप।
मतलब ध्यान लगाना। तप नहीं, तप का मतलब होता है एक तरीके से परिश्रम करना, एक तरीके से किसी भी तरीके, किसी के लिए परिश्रम हो सकता है, किसी के लिए तप एक तरीके से होता है ना कि भाई ओम, ओ तो जप करते हैं, यज्ञ करते हैं, तप करना एक तरीके से मन को शांति के लिए कुछ अनुष्ठान करना, वो होता है तप। चतुर्थ है स्व अध्याय, स्वयं का जितने भी कार्यकलाप कर रहे हो उनका मनन करना, ठीक है। और पांचवा है ईश्वर प्रणिधान, ईश्वर में मन लगाना, ठीक है। अब ये थे यम हो गए पांच, नियम हो गए पांच। अब लिखो आसन। आसन का मतलब होता है जिस अवस्था में आप बिना किसी परेशानी के ज्यादा से ज्यादा बैठ सकते हो, वो होता है आसन। आपके लिए हर व्यक्ति के लिए अलग-अलग आसन होता है। जैसे कि कोई व्यक्ति आसन लगाता है, ध्यान लगाता है, तो दो अपने दोनों पैरों को कि जो एड़ियां हैं उनको मिला के ऐसे बैठता है, ठीक है। कोई अपने अलगटी पलटटी के बैठता है, कोई लेट के बैठता है। जिस आसन में, जिस पोजीशन में व्यक्ति ज्यादा से ज्यादा देर तक बैठा रह सकता है बिना किसी परेशानी के, वो होता है आसन, ठीक है। प्राणायाम, प्राणायाम का मतलब होता है, सिंपल सी बात यह है कि जिसमें श्वास मतलब सांस अंदर लेना और बाहर लेना। प्राणायाम तो जानते हो, बाबा रामदेव खूब करवाते हैं सुबह टीवी पे, तो श्वास को अंदर लेना या बाहर छोड़ना, एक तरीके से श्वास का स्थिर करना। किस तरीके से? जो श्वास और प्रश्वास की प्रक्रिया ना, उसमें ठहराव, उसमें एक निश्चित विराम, ठीक है, वो होता है प्राणायाम। एक होता है फिर प्रत्याहार। प्रत्याहार से मतलब होता है जो इंद्रियां मन को चंचल बनाती है, जो भी इंद्रियां मन को चंचल बनाती है। जैसे कि अपन ने कुछ खूबसूरत वस्तु देखी, मार्केट में गए, कोई बैग लटका हुआ है अच्छा सा, ये कितना अच्छा प्यारा है, इसको तो मुझे खरीदना है, ठीक है। अपन ने किसी की उस मधुर आवाज सुनी कि इतनी अच्छी गाने की आवाज आ रही है, तो उसके पीछा करते उसकी तरफ भाग गए। कोई सुगंध आ रही है खाने की, वहां पे चले गए। तो जो मन को चंचल बनाती है ना, उनको कंट्रोल में करना, ये सारी चीजें होती हैं प्रत्याहार के अंतर्गत, ठीक है। अब आते हैं ध्यान, धारणा, समाधि। इन जो पांच होते हैं ना, यम, नियम, आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, इनको बोलते हैं बहिरंग। क्लियर? मतलब क्वेश्चन आएगा बहिरंग से आप क्या समझते हैं। जब ये डीप में क्वेश्चन आता है ना, कठिन क्वेश्चन आता है, तब ये क्वेश्चन आता है योग सूत्र से कि बहिरंग से आप क्या समझते हैं, विस्तार से बताओ। तो आपको मैंने जितना ही बताया ना आपको बोल के, वो सारा लिखना था, आपने I hope लिख लिया होगा, ठीक है। अब आता है ध्यान, धारणा, समाधि। ध्यान यानी क्या होता है? चित्त को एकाग्र करना। चित्त यानी मन, मन को एकाग्र, किसी एक वस्तु पर एकाग्र करना। जैसे कि अपन ने एकाग्र कर लिया किसी एक वस्तु पे, ओम पर एकाग्र कर लिया, ठीक है। कोई व्यक्ति मुस्लिम समुदाय से तो वो अल्लाह पे एकाग्र कर लिया। जैसे ओम का उच्चारण करते हैं ना, ओम, इस तरीके से, तो मतलब एकाग्र करना किसी एक वस्तु पर, ये वो होती है ध्यान। अब होती है धारणा। धारणा किसको बोलते हैं? जो एकाग्र किया ना जिसपे, धारण किए गए विषय को लगातार ध्यान, लगातार ध्यान करना मतलब कंटिन्यूअस, रुको ही मत। मतलब एक तो होता है ध्यान लगाया पांच मिनट, ठीक है, ध्यान पांच मिनट दस मिनट, लेकिन धारणा कब हो गई वो? जब कंटिन्यूअस लगातार, जैसे ऋषि मुनि करते थे भाई छह छह महीने से, एक एक साल से, दो दो साल से कर रहे होते हैं, कर रहे होते हैं ना, तभी तो देवता आते हैं वरदान देते हैं उनको, क्योंकि वो कंटिन्यूअस वो हो जाती है धारणा, ठीक है। अब होती है समाधि। जब मतलब ध्यान लगाया अपन ने, वो धारणा में कन्वर्ट हो गया, धारणा कन्वर्ट हो गई तो व्यक्ति को निश्चित सी बात है उसको समाधि जरूर मिलेगी, आत्मा से परमात्मा का मिलन जरूर होगा, वो होती है समाधि, ठीक है। इसको बोलते हैं अंतरंग, तीनों को अंतरंग बोलते हैं और उनको बोलते हैं बहिरंग, ठीक है, क्लियर। ये होता है योग। बहुत ज्यादा लिखाने का था, I hope सामने लिखा होगा, मैंने एक एक का मीनिंग बताया, एक एक का वर्ड मीनिंग का बताया, क्लियर। अष्टांग योग अच्छे से समझ में आया सभी बच्चे को? कोई भी डाउट हो तो मुझसे पूछ सकता है, अभी भी अष्टांग योग में कोई भी डाउट हो तो, या फिर सभी बच्चे को समझ में आ गया, कोई बताएगा मुझे? युक्ति, शिवानी, क्लियर सभी को? ओके। प्राणायाम मीन्स यानी होता है सांस छोड़ने की और बाहर अंदर लेने की जो प्रक्रिया ना, उसमें ठहराव, एक स्थित निश्चित आयाम, भाई इतने टाइम तक अंदर लेना है और इतने टाइम तक बाहर छोड़ना है, वो होता है प्राणायाम। क्लियर? भाई अपन ने एक मिनट तक सांस को रोका, फिर अपन ने छोड़ा, फिर अपन एक मिनट तक सांस नहीं लिया, तो मतलब निश्चित एक टाइम पीरियड होता है ना, वो होता है प्राणायाम। धारणा एंड ध्यान डिफरेंस समझा दीजिए प्लीज। धारणा और ध्यान, ध्यान तो होता है कि अपन किसी चीज पे लगाया, मान लगा अपन मैंने ओम पे ध्यान लगाया पांच मिनट, वो तो हो गया ध्यान। अब लेकिन जब कंटिन्यूस हो जाता है, कंटिन्यूस कितना, जैसे कि लगातार बारह घंटे से ज्यादा हो गया, एक दिन हो गया कंटिन्यूस, वो हो जाता है धारणा, कि उसको धारण कर लिया, उस ध्यान जो ध्यान लगाया था ना उसको ही धारण कर लिया, उसी को अपना लिया, कंटिन्यूस लगातार। क्लियर? पहले अपन ने ध्यान लगाया, ध्यान को ही कंटिन्यूस रखा, लगातार रखा, भाई कंटिन्यू रख करते ही गए, वो हो जाती है धारणा। ओके, अब करते हैं मीमांस। मीमांस दर्शन। I hope मैं कुछ ज्यादा ही टाइम ले रहा हूं, लेकिन I hope आपके सारे डाउट क्लियर हो रहे होंगे। और किसी दिन मैं एक्स्ट्रा क्लास लूंगा, क्योंकि अपन को सिलेबस कंप्लीट कराना है। जैसे किसी संडे के दिन मैं दो से तीन घंटे क्लास ले सकता हूं, मैं इन्फॉर्म कर दूंगा दो से तीन दिन पहले, सभी बच्चे रेडी रहना। संडे के दिन हो सकता है तीन, तीन से चार घंटे क्लास हो जाए, इस संडे को नहीं, फ्यूचर में जब आने वाले संडे होंगे ना तब। क्लियर? अब करेंगे मीमांसा, पूर्व मीमांसा, कर्म मीमांसा। देखो मीमांसा का नाम होता है, एक तो पूर्व मीमांसा, क्वेश्चन कभी कभी पूर्व मीमांसा आ गया, कभी उत्तर मीमांसा आ गया। उत्तर मीमांसा दूसरा दर्शन है, ध्यान रखना, कंफ्यूजन मत करना कभी भी कि मीमांसा आ गया तो मीमांसा ही लिख दिया, नहीं, पूर्व मीमांसा अलग है, उत्तर मीमांसा अलग है। तो मीमांसा, पूर्व मीमांसा और कर्म मीमांसा ये तीनों एक है।
क्लियर? प्रणेता कौन थे? आचार्य जैमिनी। आप इनके आगे आचार्य जरूर लगा दिया करो, गुरुवर जैमिनी, जो भी थोड़ा सा रेस्पेक्टेड तरीके से, Systematic बात है ताकि टीचर को भी अच्छा लगे। यहाँ तो अपन लिख रहे हैं नोट्स में क्योंकि बहुत सारे हैं, सारे दर्शन लिख रहे हैं, लेकिन जब एग्जाम में आता है तो सिंपल ही तो आता है, एक ही तो आता है, या तो कोई एक दर्शन आएगा, या तो सांख्य दर्शन आ जाएगा, योग दर्शन आ जाएगा, या फिर मीमांसा दर्शन आ जाएगा, कोई एक दर्शन आएगा। उपवाद क्या है, इसका मुख्य उद्देश्य क्या है भाई, क्यों बनाया गया? समाज के प्रति कर्तव्य का बोध कराना जो ऐहिक पारलौकिक अदृश्य के लिए आवश्यक है, अभ्युदय के लिए आवश्यक है। सिंपल सी बात यह है कि समाज के प्रति कर्तव्य, सब व्यक्ति अपना अपना सोच रहे हैं, लेकिन एक आचार्य आए जैमिनी, उन्होंने सोचा कि भाई समाज के प्रति भी कोई जिम्मेदारी है व्यक्ति की। अपन जन्म लिया अपन ने इस संसार में, अपनी फैमिली के लिए नहीं लिया, समाज के लिए भी लिया है, देश के लिए लिया है। तो समाज में देश भी आ गया, अपना परिवार भी आ गया, सब कुछ अपने से अलावा जो भी कर्तव्य है अपने, उनको याद दिलाने के लिए। ठीक है। पूर्व मीमांस में विश्व कल्याण की भावना को मनुष्य का कर्तव्य बताया गया है। सिंपल सी बात है, अगर अपने से ध्यान हटा के दूसरों पर सोचेंगे, अपन दूसरे की तरफ देखेंगे, पाएंगे कि भाई संसार भी दुखी है, उनका भी दुख दूर करना चाहिए। अपना ही दुख तो सभी दूर करते हैं, लेकिन दूसरे का दुख भी दूर करना चाहिए। ये किसमें बताया? जैमिनी में। जैमिनी आचार्य ने बताया मीमांस दर्शन में। तो सिंपल सी बात यह है कि जब भी आपको ऐसा लगे आसपास के माहौल में जो जितनी भी आपकी हेल्प मदद से कोई व्यक्ति ठीक हो रहा है, आप जैसी भी उसकी मदद कर सकते हो बिना खुद को नुकसान पहुंचाए। ये बात ध्यान रखना कि ऐसे नहीं कि घर में तो मतलब अपन खुद तो परेशान है ही और दान दान कर रहे हैं, नहीं, ऐसा भी नहीं है कि पहले खुद परेशान ना हो। अगर अपने पास है कैपेसिटी दान करने की, क्षमता है हेल्प करने की, तो उस समय कीजिए। क्लियर बात? तो इसमें बताया कि विश्व कल्याण, तो कौन से दर्शन से विश्व कल्याण की भावना प्रदर्शित होती है? मीमांस दर्शन से। फल को देने वाला ईश्वर नहीं है, कर्म अनुसार फल की प्राप्ति होती है। बहुत अच्छी बात बोली है इसने कि भाई ऐसे नहीं है कि भाई अपन सोचेंगे भाई ईश्वर जो करेगा वो होगा, नहीं, आप जैसे कर्म करोगे वैसे फल फल प्राप्त करोगे। ये बहुत अच्छी बात है इस दर्शन की कि इसने कर्म को प्रधान बताया है। आप जैसा कर्म करोगे उसका फल परिणाम आपको जरूर मिलेगा। क्लियर? प्रमाण मानता है ये प्रत्यक्ष, अनुमान, आप्तोपदेश और उपमान, चार प्रमाण मानता है। मैं हर उसमें बता रहा हूं तो आप समझ गए होंगे। पदार्थ मानता है दो, भाव और अभाव। भाव कितने हैं? छह। कौन कौन से? द्रव्य गुण कर्म सामान्य विशेष संभाव, इनको बोलते हैं भाव पदार्थ। तो भाव हो गए छह और अभाव तो हो गए तीन। आगे जाके अपन स्टडी करेंगे। तो मतलब मुख्यतः ये दो मानता है, भाव और अभाव। भाव हो गए छह, अभाव हो गए तीन। आगे जब अपन अभाव पढ़ेंगे डिटेल में तब आपको बता दूंगा अभाव तीन कौन कौन से होते हैं। मेरे को सही ढंग से नाम याद नहीं आ रहे, कुछ कुछ अटपटे नाम है इसलिए से।
तीन प्रकार के भौतिक <coughs> सॉरी तीन प्रकार के भौतिक शरीर को मानता है, भोगायतन शरीर, भोग साधन इंद्रिया और भोग रूप रस शब्द गंध आदि। अब देखो इसको समझो, बहुत इंपॉर्टेंट है, शायद ही जैसा जितना मेरे समझ में आया उतना मैं समझाने की कोशिश करूंगा कि भोगायतन शरीर अपनी बॉडी है पूरी, ठीक है, अपनी बॉडी को देखो एक बार पूरी तरीके को, ठीक है, ये बॉडी है, इसमें क्या है, भोग साधन इंद्रियां हैं। इंद्रियां कितनी हैं जो मतलब भोग करती हैं, देखती क्या है, इंद्रियां देखती हैं, रस क्या लेती हैं, स्वाद का अनुभव कौन लेती है, इंद्रियां, सुनती कौन है, इंद्रियां, अपन हाथ पैर, इंद्रियां में सब आ गई, पांच ज्ञान इंद्रियां, पांच कर्मेंद्रियां और एक मन, सब इन्हीं पे तो हैं, यही तो भोग करती हैं सब चीज अपने, यही तो लालसा करती हैं, यही सब कुछ करती हैं, इन्हीं के अंडर कंट्रोल अपना सब कुछ है। तो भोग सा ये तो हो गया शरीर अपना, हो गई इंद्रिया। फिर आगे बढ़ो थोड़ा सा, अब इंद्रियों के विषय बता दिए इन्होंने, कौन सी, ज्ञानेंद्रियों के, रस रूप रस गंध, अलग अलग एक एक इंद्रिय का एक एक क्या है विषय। जैसे कि चक्षु इंद्रिय का क्या है, रूप, क्योंकि देखता है रूप उसी से पता चलता है। चक्षु इंद्रिय मतलब आंखों से देखना, मतलब रूप का पता चलता है। जिह्वा इंद्रिय मतलब जीभ से रस का अनुभव। शब्द, शब्द किससे होगा, कानों से पता चलेगा भाई कैसा सुन रहा है, ठीक है। और गंध, गंध यानी नासा, नासा से पता चलता है ना गंध का कि किस तरह की गंध है, सुगंध है कि दुर्गंध है, ये सारी अपनी। तो तीन प्रकार के भौतिक शरीर को मानता है, ये तीनों चीज अपने शरीर में ही प्रेजेंट हैं। क्लियर? मीमांसा। <coughs> आगे बढ़ते हैं, अब आ जाता है वेदांत दर्शन। इसके आगे लिख लो पेन से अपने कॉपी में कि वेदांत दर्शन को ही उत्तर मीमांसा बोलते हैं, ताकि आप कंफ्यूज ना हो। इसके प्रवर्तक कौन है? वेद व्यास, आचार्य वेद व्यास। अब मुझे ये कंफ्यूजन है कि ये जिन्होंने वही है कि जिन्होंने महाभारत लिखा है या फिर कुछ अलग आचार्य हैं। कोई मुझे कंफर्म करके बताएगा कि ये वही आचार्य हैं जिन्होंने महाभारत लिखा है, ये अलग आचार्य हैं। किसी को अगर कोई ऐसा लगता हो कि भाई ये वही आचार्य हैं तो और भी अच्छी बात है, ठीक है। मुझे कंफर्म नहीं है इसलिए आप मैं बोल नहीं रहा, हो सकता है वो वही आचार्य हो। तो ये है वेद व्यास। वेदांत दर्शन को किसने लिखा? वेद व्यास ने। उपापद्य क्या है? परम ब्रह्म का स्वरूप निर्धारित करना। अब एक बात और, अपन क्या कर रहे थे? नहीं मालूम सर, कोई बात नहीं सागर। उपाध्याय देखो कि परम ब्रह्म का स्वरूप निर्धारित करना, अपन क्या कर रहे थे? जगत से चल रहे थे, जगत से परब्रह्म की ओर बढ़ रहे थे, ठीक है।
बड़े थे कि नहीं बड़े थे? अपने दर्शन का वो बांटा था शुरुआत में, भाई जगत से लेके सूक्ष्म की, सूक्ष्मता की ओर बढ़ रहे हैं। तो वही है वेदांत दर्शन परब्रह्म का स्वरूप। तो अपन उस कण पे आ गए जो मैंने शुरुआत में लिखा है ना, परमाणु का चेतन छोटा सा छोटा जैसा अविभाज्य, जिसका खंडन नहीं किया जा सकता, जो चेतन है उसको परमात्मा बोलते हैं, उसी को आत्मा बोलते हैं, उसी को परम ब्रह्म बोलते हैं, उसी को ईश्वर बोलते हैं, जो भी है मतलब वो है। उसका निर्धारित करना, उसका स्वरूप, वो अपन ऐसे सोचते हैं, कल्पना करते हैं, कल्पना करते हैं कि ऐसा होगा। जैसे कि मेरे लिए मेरे भगवान कौन हुए? माता पिता या फिर मेरे गुरुवर, ठीक है। किसने अपने भगवान को देखा? टीचर को। किसी ने देखा अपने कृष्ण भगवान जी को, ठीक है। किसी ने राम जी को माना, किसी ने अल्लाह को माना, किसी ने अलग अलग समुदाय के अलग, उन्होंने मतलब रूप निर्धारित करना। ब्रह्म मिथ्या जगत, ब्रह्म सत्यम जगत मिथ्या। इन्होंने बोला है कि इस दर्शन में कि ओनली ब्रह्म ही सत्य है, जो है ना वो सत्य है, बाकी सब मिथ्या है, झूठा है, सब दिखावा है, यहीं पे है, सब यहीं समाप्त हो जाएगा। इस जन्म में जन्म लिया यहीं खत्म हो जाएगा, जैसे जन्म लिया ठीक है वैसे ही मिट्टी का ढेला बन जाएगा। जैसे मरने के बाद जला देते हैं ना व्यक्ति को, गाड़ देते हैं, जो भी करते हैं, दफना देते हैं, ठीक है। तो ये बोलता है कि ब्रह्म सत्य, वही सत्य है। इस संसार में एक ही चीज सत्य है कि वो है ब्रह्मा, ठीक है। ब्रह्म यानी जो परमाणु, जो चेतना है, आत्मा है, वही सत्य है, बाकी सब निर्विकार है, मतलब कुछ नहीं है, सब नष्ट हो जाएगा, ओनली वही शेष बचता है। क्लियर। अब देखो इसमें ब्रह्म निर्गुण निराकार और प्रकाश प्लस माया सगुण परमेश्वर। ये यहाँ ध्यान बोल रहा है कि ब्रह्म निर्गुण है, बिना कोई मतलब कोई गुण नहीं है उसमें, कोई दोष नहीं है। और गुण होंगे तो दोष भी होंगे, सिंपल बात है, निर्गुण है वो, मतलब निराकार है। <coughs> सॉरी, प्रकाश प्लस माया सगुण परमेश्वर। अगर उसमें माया, जैसे कि माया बोलते हैं ना, मोह माया, अपन बोलते हैं ना कि मोह माया है। अब इस माया को बोलते हैं संसार में जितनी भोग अभिलाषाएं वस्तुएं उनके साथ में, जैसे अपनी इंद्रियां, अपनी शरीर हैं, उनके साथ में आ गया तो हो गया सगुण परमेश्वर। मतलब अब सगुण परमेश्वर किसको बोलते हैं? अपनी बॉडी को ही बोलने लग गए सगुण, अपनी बॉडी में है, क्योंकि उस आत्मा का, उस ब्रह्मा का निवास अपनी बॉडी में है, तो इसको बोलते हैं सगुण परमेश्वर। अब सगुण परमेश्वर हो गया तो बॉडी में आ गया, तो सिंपल सी बात है कि बॉडी में भी कोई ना कोई दोष होगा। तो हर कोई व्यक्ति, सिंपल सी बात है कि हर कोई व्यक्ति ऐसे नहीं होता कि परमात्मा हो ईश्वर हो जाए, उसमें भी कुछ ना कुछ दोष होता है। मैं हूं तो मेरे में भी दोष है, आप हैं तो आप में भी दोष है, लेकिन अपने अंदर ईश्वर का निवास है, इस बात से ये सिद्धि होती है। क्लियर? बहुत डीप बातें हैं, समझने में ऐसे नहीं आएंगी, बहुत पसीना बन जाता है समझने में कि किस तरीके से अपने मैंने इस परमात्मा को शरीर के अंदर प्रवेश करा दिया। तो लास्ट बात क्या आई कि अपने अंदर भी परमात्मा का निवास है।
विवर्तवाद में कारण को ही एकमात्र सत्ता मानता है, कार्य को नहीं मानता। ये बोलता है कोई भी चीज होता है ना संसार में, कोई भी कार्य होता है वो कारण की वजह से होता है, कुछ ना कुछ रीजन होता है उसका, तभी वो होता है। जैसे मिट्टी से घड़ा बना, मिट्टी है उसमें कारण, तो कारण ही है सब कुछ, घड़ा तो बाद में बना, पहले कारण था, सब कुछ वही है, मतलब कारण ही सब कुछ है, कारण की सत्ता है, कार्य की सत्ता नहीं है, ये ऐसा बोलता है। क्लियर? तो वेदांत दर्शन क्लियर हुए, तो छह दर्शन अपन आस्तिक दर्शन कंप्लीट कर चुके हैं। यहां तक किसी को कोई डाउट हो तो मुझसे पूछ सकता है अभी भी, ठीक है। वैसे तो अपना ग्रुप खुला ही है ट्वेंटी फोर आवर्स, वैसे उसमें शांति बड़ी रहती है, वीरान सा हो गया, कोई मैसेज ही नहीं करता, ठीक है। अब आते हैं नास्तिक दर्शन पे। नास्तिक दर्शन अपन ने तीन बांटे थे उस समय, जब बोले थे ना भाई आस्था वेद ईश्वर को ध्यान में रखते हुए अपन ने दो बांटे थे, आस्तिक और नास्तिक। आस्तिक के छह अपन स्टडी कर चुके हैं, अब नास्तिक के नंबर आ गया तो नास्तिक पढ़ेंगे। तो नास्तिक दर्शन, नास्तिक दर्शन को बोलते हैं लोकायत या बहिर्स्थापत्य, मतलब इनको थोड़ा सा पर्यायवाची मान लो, जो भी इसका नाम है इस नाम से भी आ सकते हैं। प्रवर्तक कौन है? चार्वाक। चार्वाक दर्शन नाम ही उस पर दे दिया। देखो कितने महान आचार्य थे, उन्होंने अपना नाम से दर्शन बना दिए और धीरे धीरे ये नाम का ट्रेंड शुरू हो गया। मान लो अब <coughs> मतलब नाम का ट्रेंड यहां से शुरू होता है कि अपने नाम पर किसी चीज को देना। जैसे अपन बोलते हैं ना न्यूटन का नियम, पास्कल का नियम, ठीक है, रदरफोर्ड का मॉडल, थॉम्सन का मॉडल, सब वैज्ञानिक के नाम पर। तो यहां से स्टार्ट होता है कि भाई वैज्ञानिक के नाम से, मतलब आचार्य के नाम से, चरक संहिता, सुश्रुत संहिता, यहां से स्टार्ट हो गया। तो चार्वाक दर्शन, देखो सिस्टमेटिक बात है ना। मैंने आपको ये भी बताया ना भाई सर्जरी का भी रिसर्च क्यों छूटी आयुर्वेद से, क्यों पीछे रह गया आयुर्वेद सर्जरी में, उसका रीजन मैंने आपको बता दिया। नाम से कैसे हो ये रीजन मैंने बता दिया। तो हर का रीजन कहीं ना कहीं छुपा हुआ है अपने पूर्वजों में, अपनी मतलब पुरानी बुकों में। अगर आप स्टडी करेंगे तो हर चीज का आपको बोलते नहीं ऐसा क्यों हो गया, क्या हुआ था ऐसे पहले की जो ऐसा हुआ, आप पढ़ो आपको आंसर मिलेगा। अब आते हैं चार्वाक दर्शन में प्रवर्तक हो गए चार्वाक। सिद्धांत क्या बोलता है, इसका सिद्धांत क्या है? केवल प्रत्यक्ष प्रमाण को मानता है, प्रत्यक्ष प्रमाण को मानता है, ना कोई अनुमान करता है, ना कुछ, ना आप्तोपदेश मानता है, कुछ नहीं। अगर इन्होंने अपनी इंद्रियों के <coughs> अगर इन्होंने सुना है, जैसे कि भाई इंद्रियों के माध्यम, इंद्रियां कितनी हैं, ज्ञानेंद्रियां, कर्मेंद्रियां, तो ये बोलता है ज्ञानेंद्रियों के माध्यम से जो भी हमने सुना है, अनुभव किया है, ज्ञानेंद्रियों के माध्यम से प्रत्यक्ष, या तो आवाज सुनी है या देखा है या गंध ली है, उसी को मानेगा ये, बाकी सबको नहीं मानता। केवल प्रत्यक्ष प्रमाण को मानता है। चार महाभूत की सत्ता को स्वीकार करता है, आकाश को नहीं मानता ये। देखो आगे लिखा हुआ है आकाश पे क्रॉस लगा हुआ है, मतलब आकाश को नहीं मानता। बचे कौन? आकाश, अग्नि, जल, पृथ्वी। तो आकाश के अलावा चार कौन कौन से हो गए? पृथ्वी, वायु, जल और तेज मतलब अग्नि। चार महाभूत की सत्ता को स्वीकार करता है। जिस प्रकार मधु प्लस घृत, आपने अष्टांग हृदय स्टडी की होगी, एक आया होगा विरुद्ध आहार उसमें, तो मधु प्लस घृत मिलकर विष उत्पन्न करता है। तो अपन उसमें बताते हैं कि शहद और घी को समान मात्रा में नहीं मिलाना चाहिए, नहीं तो जहर बन जाएगा। ठीक है, ऐसा आचार्य सुश्रुत और चरक दोनों ही बोलते हैं। तो अपन उसको बात को अपने लिए क्या है, वो आप्तोपदेश। आप्तोपदेश क्यों हो गई कि भाई चरक संहिता में लिखी हुई है, सुश्रुत संहिता में लिखी हुई है, तो मतलब सत्य लिखी है। अब आचार्य ने बोला तो अपन ने मान ली, क्योंकि वो आप्तोपदेश हो गया। आप्त पुरुष के वाक्य हैं वो हमेशा सत्य होते हैं, कभी झूठे नहीं होते। तो इसी जिस प्रकार मधु प्लस घृत मिलकर विष उत्पन्न करते हैं, उसी प्रकार चार महाभूत कौन कौन से, पृथ्वी, वायु, आप यानी जल, तेज यानी अग्नि के संयोग से चेतना की उत्पत्ति होती है। क्लियर? के संयोग से चेतना की उत्पत्ति होती है। इन चारों महाभूतों की मतलब योग से ही आत्मा बनती है, मतलब चेतना जो जीव आता है ना, मतलब एक तरीके से एक्टिव, लेकिन आत्मा का अस्तित्व नहीं मानता ये। अपन बोलते हैं कि भाई आत्मा इन सभी पंच महाभूतों के अलावा भी एक चीज है आत्मा, जिसकी वजह से अपना जीव सजीव है। जब ये अपनी बॉडी से बाहर निकल जाती है तो जीव डेड बोलते हैं। लेकिन ये बोलता है, चारवाक क्या बोलता है कि ये चार महाभूत है ना, पृथ्वी, वायु, जल और अग्नि, इन्हीं के संयोग से, इन्हीं में कुछ ऐसा तालमेल होता है। जिस प्रकार, किस प्रकार, जिस प्रकार भाई मधु और घी मतलब शहद और घी जहर बनते हैं, उसी प्रकार ये तैयार करते हैं आत्मा को, चेतना को तैयार करते हैं। तो समझो, तो उसने किस तरह का एग्जाम्पल दिया, किस तरीके से सेट किया है। अब उसकी क्रियाविधि क्या है भाई, किस तरीके से जहर बना, किसी को नहीं पता, क्योंकि रिसर्च ही नहीं हुई। तभी तो अभी प्रैक्टिकल हो रहे हैं, अभी तो लैब स्टार्ट हो रही है, क्योंकि अब लोग आयुर्वेदा की तरफ ध्यान हो रहे हैं कि ऐसा क्या हुआ कि शहद को मिलाया, घी को मिलाया, क्या केमिकल चेंजेस हुए, क्या रिएक्शन हुई, सब कुछ बनेगा तो जहर बनता है वो। अब रिसर्च हो रही है सारी चीजों पे धीरे धीरे, आपको पता नहीं लेकिन रिसर्च हो रही है। ठीक है, चैतन्य विशिष्ट शरीर को पुरुष माना है, चैतन्य विशिष्ट शरीर को पुरुष माना है। चैतन्य विशिष्ट मतलब जिसके अंदर जीव है उसी को इसने पुरुष माना है। क्लियर? ये होता है चार्वाक दर्शन। कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट बातें थी मैंने आपको बताई। अब करते हैं जैन दर्शन। अनेकात्वाद और स्यादवाद, इसके नाम है देखो जो है तो जैन दर्शन के अनेकत्ववाद और स्यादवाद। प्रवर्तक हैं वर्धमान महावीर। जो जैन धर्म को मानते हैं वो महावीर भगवान को भी मानते हैं। आपने देखा होगा जैसे कि देवलड़ा का जैन मंदिर, कोई व्यक्ति गया हो तो मैंने देखा है, मैं खुद गया हूँ वहाँ पे, बहुत अच्छा मंदिर है, बहुत ही अच्छा मंदिर है। ठीक है, और यहाँ पे जस्ट मैं जहाँ पे जोधपुर रहता हूँ, यहाँ से 20 किलोमीटर एक जगह है ओसिया, वहाँ पे भी एक जैन मंदिर है, बहुत अच्छा मंदिर है। ठीक है, तो कभी ऐसे जाओ जैन मंदिर में तो बहुत कुछ मिलेगा देखने को वहाँ पे, उसकी प्रतिमाएं, उसके वहाँ के मतलब जो समाज के उनके जो रूप रंग हैं वो भी देखने को मिलेंगे। प्रमाण कौन से मानता है? दो, प्रत्यक्ष और अनुमान। तो जैन समुदाय के लोग भगवान महावीर जो गॉड मानते हैं वो भगवान महावीर को मानते हैं, ठीक है। द्रव्य <coughs> छह मानता है और पदार्थ सात मानता है। कौन कौन से पदार्थ हो गए? वही द्रव्य गुण क्रम सामान्य विशेष समवाय और एक अभाव, मतलब सातों पदार्थ मानता है। अब ये तत्व छह मानता है, ये कौन से तत्व मानता है इस, मुझे इसका क्योंकि दिखा नहीं मेरे को कभी, फिर भी मैं देख के अगर मुझे कुछ दिखा, मुझे मिला ऐसा जैन दर्शन में कौन कौन से तत्व मानता है तो मैं आपको जरूर बताऊंगा। अब देखो ये क्या लिख रहा है, सम्यक दर्शन, सम्यक ज्ञान और सम्यक चरित्र को ही मोक्ष कहा गया है। इसने क्या बोली है कि आपके अगर सम्यक दर्शन, सब कुछ ठीक है, सब अच्छा ज्ञान प्राप्त किया कि सम्यक दर्शन और सम्यक चरित्र, व्यक्ति का लास्ट में चरित्र बताया, तो लास्ट में तीनों में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट सम्यक चरित्र, और चरित्र में सारी बातें आ जाती हैं। व्यक्ति का चरित्र तब देखा जाता है वो बोलने में, रहने में, स्वच्छ करने में, समाज के प्रति कल्याणकारी, झूठ नहीं बोलना, ना मतलब लालसा करना, ना इच्छा करना, ना द्वेष करना, जितनी भी बुराइयां हैं वो उन सबसे दूर है, तो मतलब अच्छा चरित्र है। तो इसी को इन्होंने मोक्ष बोला है। तभी तो आपने देखा जैनी समुदाय के लोग कितने सिंपल और देखते होंगे ना हम कितने सफेद सफेद कपड़े पहनते हैं और कितने सुबह शाम के छह बजे से खाना पहले खा लेते हैं, लहसुन प्याज नहीं खाते। इनका कुछ रूल एंड रेगुलेशन है और वो अच्छे भी रूल एंड रूल रेगुलेशन है, क्योंकि वो मानते हैं, अपने धर्म की पूजा करते हैं, और जो धर्म को मानता है उसके साथ हमेशा अच्छा ही होता है। और उसी को उन्होंने मोक्ष बोला है कि जीते जी ही मोक्ष है। इन्होंने मरने के बाद ऐसा नहीं बोला कि मोक्ष मिलेगा, मुक्ति हो जाएगी, नहीं, जीते जी, जीते जी ही मोक्ष का प्राप्त करना। जैन दर्शन मत अनुसार जगत अनादिकाल से प्रचलित है और अनर अनंत काल तक चलता रहेगा। जैन दर्शन बोलता है कि ये जगत है ना, जो संसार है, अनादिकाल बहुत सालों पहले से चलता आ रहा है और निरंतर चलता रहेगा, इसलिए मरने का वेट मत कीजिए, जीते जी मोक्ष को प्राप्त कीजिए। सिंपल सी बात है, ये है इनका लॉजिक। ये इस क्लास में शायद ही कोई होगा जो जैन धर्म, जैन धर्म को मानता हो, ठीक है। ये क्या लिख रहा है, स्यादवाद को मान, को मानता है, स्यादवाद को मानता है। इसका मीनिंग मुझे पता नहीं क्या है, इसका मीनिंग युक्ति, इसका मीनिंग बताओगे आप? स्यादवाद को मानता है, मे बी और मे बी नॉट, हाँ कि हो सकता है और नहीं भी हो सकता। इसका सिंपल से यानी कि ये है कि भाई स्यात प्लस वाद, ठीक है, इस पे गोला मारता है अपन, इस पे ग्रुप में डिस्कस कर लेंगे क्योंकि मुझे इसका कुछ मिला नहीं जो मैं आपको बता, हो भी सकता है और नहीं भी अभी। लेकिन ये किसकी बात कर रहा है कि भाई क्या हो सकता है और क्या नहीं।
हाँ समझ गया, समझ गया, ओके मैं बताता हूँ आपको। मुझे अभी दिख गया कि ये बोलता है कि भाई जो जैन दर्शन अनुसार जगत अनादिकाल से चल रहा है और आगे भी चलता रहेगा, तो इसमें बोलता है कि ये हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता है, ठीक है। तो ये मतलब स्यात् प्लस वाद को मानता है एक तरीके से, है भी और नहीं भी, ये खुद इसमें एक स्तर नहीं है, स्टेबिलिटी नहीं है इसमें। बहुत अच्छी बात है इसकी सबसे बड़ी बात कि जीते जी मोक्ष को प्राप्त करना। तो सिंपल सी बात यह है, आपने देखा होगा कि हर दर्शन अपन को कुछ ना कुछ सिखा के गया है। किसी से कौन सी बात सीखने को मिली है, किसी से अपने विश्व को कल्याण करने की भावना सीखने को मिली है, किसी से अपन को जैसे कि अपने अष्टांग योग, अष्टांग योग का पालन करने की बात सीखने को मिली है, किसी से अपन को अलग-अलग हर दर्शन से कुछ ना कुछ सीखने को मिला है। तो ऐसे नहीं है कि अपन BAMS 1st year में पढ़ रहे हैं, पास होना है, तो इन चीज़ों को अपना, अपनाना भी है। क्लियर? अब करते हैं आगे, लास्ट दर्शन है शायद अपना बौद्ध दर्शन। प्रवर्तक है गौतम, गौतम बुद्ध। भाई किसने लिखा? गौतम बुद्ध ने लिखा। बौद्ध दर्शन मानते हो ना एक तरीके से पूर्वी भारत, पूर्वी भारत के लोग इसको मानते हैं। प्रमाण कौन कौन से हो गए? प्रत्यक्ष और अनुमान। ये आपको याद हो जाए तो अच्छी बात है, नहीं तो मत लिखो। लेकिन आपको क्या लिखना है? प्रत्येक दर्शन के मुख्य उद्देश्य क्या है, किसने लिखा है, और जो भी एक दो बातें याद हो जाएं वो आपको लिखनी है। जगत को भी प्रति समुत्थान पर आश्रित मानता है, अर्थात जगत अपने कारणों अचेतन द्रव्यों के स्व अनुसार चलता रहता है, तो वह किसी चेतन की अपेक्षा नहीं करता। जगत को प्रतिमित समुदाय पर आश्रित मानता है, अर्थात सिंपल सी बात लिख दी इसने हिंदी में कि भाई जितनी भी आसपास की चीजें, आसपास तो अपन बता रहे हैं, लेकिन जगत में जितनी भी चीजें हैं अचेतन द्रव, जितने जिनमें चेतना नहीं है, मतलब इसमें अपन पेड़, पेड़ पौधों में फिर भी चेतना मानते हैं, अपन निर्जीव तत्व भी इसके अंतर्गत सम्मिलित हो गए, जैसे कि पहाड़ है, नदी है, झरने हैं, जितनी भी चीजें हैं अचेतन, ठीक है, के स्वभाव अनुसार चलता रहता है, किसी चेतन तत्व की अपेक्षा नहीं करता। कि ऐसा नहीं कि अगर उसमें जीव का कुछ योगदान होगा, किसी जीवित वस्तु का योगदान होगा ही तो कुछ होगा, नहीं, वो अपने काम में निरंतर चलते रहते हैं, एक फ्लो है, टाइम के अनुसार बहते रहते हैं। सर्व क्षणिकम क्षणिकम, सभी संस्कार व वस्तुएं क्षणिक है, मतलब सभी बोलते हैं कि क्षणिक। अब इन्होंने देखो क्षणिक बोला है, तो ये बोला है कि जैसे अपनी आयु है 100 वर्ष है, इन्होंने बोल दिया क्षणिक है, 100 आयु बस ऐसे ही खत्म हो जाएंगी। तो इसलिए जीवन को जिए, किस तरीके से जिए, जो सिद्धांत बताएं, जो नियम बताएं, उनकी पालना करते हुए जिए। तो सिंपल सी बात यह है कि क्वेश्चन आएगा आपके पास कि नास्तिक दर्शन को सही विस्तार समझाइए, आपको पूरे तीनों के तीनों नास्तिक दर्शन लिखने। कौन कौन से? चार्वाक, जैन और बौद्ध। आपके दो पन्ने खूब भरेंगे। क्वेश्चन आएगा कि आस्तिक दर्शन कि, किन्हीं दो आस्तिक दर्शनों का वर्णन करो, तो आप कोई भी जो याद है वो लिख दो। क्वेश्चन आएगा सांख्य दर्शन को सविस्तार समझाइए, ठीक है। क्वेश्चन आएगा योग दर्शन को सविस्तार समझाइए। क्वेश्चन आएगा दर्शन की परिभाषा लिखो। क्वेश्चन आएगा दर्शन की लक्षण लिखो, ठीक है। किसी तरह के भी क्वेश्चन आ सकते हैं। क्वेश्चन आएगा अष्टांग योग से आप क्या समझते हैं, ठीक है। तो किसी भी तरह के क्वेश्चन आए आपका दर्शन का क्वेश्चन होना चाहिए। क्लियर? अब नेक्स्ट करेंगे अगली क्लास में। I hope आपको दर्शन क्लियर हो गए होंगे।